गुड मॉर्निंग। इस वीडियो को इसलिए लेके आ रहा हूं आपके बीच में कि बीपीएससी के बारे में जितने भी मन में क्वेरीज हैं, प्रश्न हैं, जिसको कि जनरली कहा जाता है एफएक्यू के रूप में आप देखते हैं, रिटर्न फॉर्म में रहता है वो, तो उसका वीडियो फॉर्म में आपको एक रिप्लाई दे सकूं। और ऐसे जो ऐसे विद्यार्थी, लड़के लड़कियां, एस्पिरेंट्स जो कि बिहार में जो राज्य स्तर की प्रशासनिक सेवा है उसमें सिलेक्शन पाना चाहते हैं, उसकी तैयारी करना चाहते हैं, उनको कौन-कौन सी एलिजिबिलिटी, कौन-कौन सी जो चैलेंजेज हैं, उस चैलेंजेज का सामना करना पड़ता है और फिर उसका क्या-क्या समाधान होगा, ये इस वीडियो का यही उद्देश्य है। और मैंने कुछ प्रश्न लिस्ट आउट कर रखा है और एक एक करके संक्षेप में उन प्रश्नों का उत्तर आपको बताता हूँ, ठीक है, और आप इस बात को ध्यान में रखेंगे। और उसमें जो सबसे पहला प्रश्न है कि ये पीसीएस परीक्षा ये है क्या चीज़? क्योंकि सरकारी नौकरियों के प्रति आसक्ति बिहार जैसे राज्य में तो बहुत ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे आप देखेंगे कि लोग सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को सामाजिक रूप से भी, स्वरोजगार को सामाजिक रूप से बहुत अच्छा नहीं मानते, लेकिन वही सरकारी नौकरी अगर है तो सरकारी नौकरी को सामाजिक रूप से बहुत अधिक प्रतिष्ठा है। और ये प्रश्न हम लोग जो जब मॉक इंटरव्यू होता है तो उसमें ज़रूर बच्चों से पूछते हैं, जो PT क्वालिफाई करने, Mains क्वालिफाई करने के बाद जब इंटरव्यू देने आते हैं कि भाई आप ये सिविल सर्वा, राज्य सिविल सेवा में क्यों आना चाहते हैं, तो वो उसके उत्तर देते हैं। और उस उत्तर में निश्चित रूप से एक जरूर होता है कि भाई आर्थिक सुरक्षा, लेकिन साथ में एक और पक्ष होता है जो सामाजिक प्रतिष्ठा, साथ में सामाजिक सेवा करने का, जनता की सेवा करने का मौका मिलता है और अपनी पसंद का काम करने का मौका मिलता है इस सेवा में आने से। कई लोगों का ये चॉइस होता है, वो पैसे उनकी प्राथमिकता नहीं होती है, वो समाज में जाकर के और बदलाव लाने के लिए प्रयास करने की कोशिश करते हैं, प्रयास करना चाहते हैं, और उसी प्रक्रिया में वो यहाँ पे पीसीएस में सेलेक्ट, पीसीएस परीक्षा के माध्यम से सिलेक्शन पा करके और राज्य में अपनी सेवाएं देना चाहते हैं। तो इसमें ये आता है। तो अब ये है कि ये पीसीएस परीक्षा क्या है ये, ठीक है। तो इसमें मैं ये बताऊं कि राज्य स्तर पर जो एग्जाम लिए जाते हैं उन सारी परीक्षाओं में जो सबसे जो प्रमुख परीक्षा है, सबसे जो कहा जाए बड़ी परीक्षा है, उस बड़ी परीक्षा को पीसीएस परीक्षा आप बोल सकते हैं। और भी कई सारे एग्जाम होते हैं और निश्चित रूप से उसमें उसकी भी प्रतिष्ठा है, उसमें भी वित्तीय सुरक्षा है, उसमें भी काम करने के काफ़ी मौके हैं। लेकिन उसके बावजूद मुझे लगता है कि जो प्रशासनिक सेवा की जो परीक्षा बिहार में होती है राज्य स्तर पर, वो सबसे बड़ी परीक्षा है। और इस परीक्षा का आयोजन बीपीएससी के द्वारा किया जाता है, जो कि आप जानते हैं एक संवैधानिक संस्था है, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन, जो कि पटना में है, बेली रोड पे है, उसके द्वारा राज्य स्तर पर जिस स्तर की एग्जाम है उस लेवल का, चाहे जितने संख्या में बच्चे होते हैं उस लेवल पे वो एग्जाम कंडक्ट कराते हैं। जैसे PT का एग्जाम देखा जाए तो उसमें चार पाँच लाख बच्चे होते हैं, तो उनको पूरे राज्य के सारे जिलों में उसके लिए केंद्र बनाने पड़ते हैं। लेकिन Mains के एग्जाम के लिए बच्चों की संख्या कम हो जाती है। PT क्वालिफाई करने के बाद जो Mains का एग्जाम होता है तो वो एग्जाम केवल पटना में होता है। तो एक है कि ये जो पीसीएस है वो प्रशासनिक सेवा में नियुक्ति के लिए एक जो परीक्षा है ये, और उस परीक्षा के विभिन्न चरण होते हैं और उन चरणों का के माध्यम से आप सिलेक्शन पाते हैं। तो एक तो इसमें ये इसमें जो प्रश्न है कि पीसीएस पीसीएस क्या है या पीसीएस परीक्षा क्या है, तो उसका ये जवाब है कि प्रशासनिक सेवा में नियुक्ति के लिए जो परीक्षा आयोजित की जाती है और उस परीक्षा का आयोजन बीपीएससी के द्वारा किया जाता है। अब सेकंड प्रश्न इसमें से आता है कि पीसीएस परीक्षा के तहत कौन-कौन से पद शामिल हैं। तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि जनरली जो देखा गया है कि जो पीसीएस का एग्जाम देते हैं और PT क्वालिफाई करने के बाद Mains का एग्जाम देते हैं, Mains के बाद जब इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो वहाँ पे पोस्ट प्रायोरिटी भरना होता है, अपने प्रेफरेंसेज भरने होते हैं। और मैंने जो अपने अनुभव के आधार पे इतने सालों में जो देखा है कि जनरली बीएएस का, बिहार एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, जिसके माध्यम से जो एसडीएम, जो उप जिलाधिकारी वाला जो पद होता है, उसको प्राथमिकता दी जाती है। कई लोग बीपीएस का, बिहार पुलिस सेवा में भी डीएसपी बनना भी प्राथमिकता देते हैं, लेकिन जो मुख्य प्राथमिकता रहा है वो एसडीएम का रहता है। तो इस सेवा में जो पीसीएस की परीक्षा है उसके माध्यम से जिन पदों के लिए नियुक्ति की जाती है उन पदों में जाएंगे तो एसडीएम का है, जो सब डिवीजन लेवल पे अनुमंडल के स्तर पे जिनकी नियुक्ति की जाती है। उसके बाद जाएंगे तो आपका पीसीएस, बीपीएस का है, पुलिस सेवा है जिसमें डीवाईएसपी का पद मिलता है। उसके बाद जाते हैं तो और जिला स्तर के कई सारे दूसरे पद हैं, जैसे जो ट्रांसपोर्ट ऑफिसर का पोस्ट है या डीपीओ डिस्ट्रिक्ट प्रोबेशनरी ऑफिसर का पोस्ट होता है, या जो समाज कल्याण अधिकारी का पद होता है, या उसी तरह से माइनॉरिटी अल्पसंख्यक अधिकारी का पद होता है। कई सारे जिला स्तर के पद होते हैं। उसके बाद उसी में जाते हैं तो फिर सीटीओ कमर्शियल टैक्स ऑफिसर, जो कि आप जानते हैं कि जीएसटी वगैरह से रिलेटेड जीएसटी का कलेक्शन जो होता है उससे जुड़े हुए जो अधिकारी होते हैं उसकी भी नियुक्ति पीसीएस के माध्यम से ही की जाती है। तो कौन कौन से बड़े बड़े पद हो गए, एक हो गया एसडीएम हो गया, दूसरा डीएसपी हो गया, तीसरा आप जाएंगे तो जिला समाज कल्याण अधिकारी का हो गया, जिला शिक्षा अधिकारी का हो गया। उसके बाद जाते हैं तो जिला जिला जो ट्रांसपोर्ट ऑफिसर होते हैं, एडिशनल एडीटीओ के रूप में उनकी नियुक्ति होती है, फिर प्रमोशन पाते हैं वो, उस कमर्शियल टैक्स ऑफिसर का पोस्ट होता है। फिर उसके बाद ब्लॉक लेवल पे आते हैं तो फिर बीडीओ का, जो आरडीओ के रूप में जिनकी नियुक्ति होती है, सीओ का, रेवेन्यू ऑफिसर का, इस तरह से कई सारे रजिस्ट्रार का, जो जमीन वगैरह की जो पंजीकरण रजिस्ट्रेशन करते हैं रजिस्ट्रार, तो इस तरह के कई सारे पद हैं, बड़े पद हैं जिनकी नियुक्ति पीसीएस के माध्यम से की जाती है। ठीक है, उसके बाद जाते हैं तो अगला प्रश्न इसमें से आता है कि जब इतने अच्छे अच्छे पदों के लिए परीक्षा आयोजित की जाती है बीपीएससी के द्वारा, तो इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, कौन इस परीक्षा में शामिल हो सकता है? तो इसका जवाब यही है कि ऐसा सभी भारतीय नागरिक, उसमें भारतीय नागरिक है, बिहार का होना कंपलसरी नहीं है, भारतीय नागरिक। हाँ, रिजर्वेशन जो होता है वो रिजर्वेशन केवल बिहार के लोगों के लिए होता है, जिनका बिहार का डोमिसाइल है उन्हीं के लिए होता है। अदरवाइज इस एग्जाम को कोई भी भारतीय नागरिक इस एग्जाम को दे सकता है। जिसका एज 20 साल से लेकर के 37 साल के बीच में जो इसका मिनिमम और मैक्सिमम जो एज लिमिट है, अदरवाइज कई सारे क्राइटेरिया में एज रिलैक्सेशन भी मिलता है, अपर एज रिलैक्सेशन मिलता है, लोअर एज रिलैक्सेशन कहीं नहीं मिलता है। 20 साल की एलिजिबिलिटी, मिनिमम 20 साल और उसके ऊपर। और साथ में एक सेकंड क्राइटेरिया और भी है, वो क्राइटेरिया है कि आपको स्नातक होना होगा, ग्रेजुएट होना होगा, चाहे आप इंजीनियर हो, चाहे आप डॉक्टर हो, चाहे आपने बीबीए किया हो, चाहे बीएससी किया हो, चाहे बीए किया हो, चाहे बीकॉम किया हो, कहीं से इक्विवेलेंट टू जो ग्रेजुएशन है, सीधा सीधा ग्रेजुएशन का डिग्री आपके पास हो या इक्विवेलेंट टू अगर है, समतुल्य डिग्री भी अगर आपको है, तो आप इस एग्जाम में अपेयर होने के लिए एलिजिबल हैं। तो तीन क्राइटेरिया हमने बताया एलिजिबल होने के लिए, भारतीय नागरिक का होना, दूसरा है कि ग्रेजुएशन होना चाहिए आपका, और तीसरा होना चाहिए 20 साल से ऊपर का आपका एज होना चाहिए, तो आप इस एग्जाम के लिए एलिजिबल हैं। अब उसके बाद आता है कि इस एग्जाम में रिजर्वेशन की क्या स्थिति है। तो रिजर्वेशन में जाएँगे तो एक बड़ा ही बिहार का एक कहा जाए कि रिवोल्यूशनरी इनिशिएटिव है जो कि वीमेन एम्पावरमेंट को बढ़ावा देने में बड़ा काम किया। सात निश्चय 1.0 में आपने देखा था कि 35% रिजर्वेशन की बात है, और बिहार में जो बिहार की जो महिलाएँ हैं, बिहार की जो लड़कियाँ हैं, अपने अपने कैटेगरी के अकॉर्डिंग उनको उस सेवा, उस समूह में, जैसे कोई मान लीजिए ओबीसी है तो ओबीसी के लिए जितना सीट है उसमें 35% जो सीट है वो फीमेल के लिए, जनरल कैटेगरी में जितना सीट है उसका 35% वीमेन के लिए रिजर्व्ड है। ठीक है, तो रिजर्वेशन अदरवाइज जाएँगे तो बाकी ओबीसी का, ईबीसी का, एससी का, एसटी का, ये सब रिजर्वेशन वहाँ पे होता है। और एक जो लिमिट है वो 50% का है, लेकिन बिहार सरकार ने जातिगत सर्वेक्षण के बाद उसके लिमिट को बढ़ा करके उन्होंने पैंसठ परसेंट कर दिया था और फिर दस परसेंट, परसेंट ई डब्ल्यू एस का था। तो इस तरह से बिहार में जाएँगे तो ऑलमोस्ट 75% रिजर्वेशन है। लेकिन अभी जो 15% जो इंक्रीज किया गया था जातिगत सर्वेक्षण के बाद, उसको पटना हाई कोर्ट ने उसको रद्द कर दिया, और रद्द कर दिया तो उसके बाद फिर बिहार सरकार सर्वोच्च न्यायालय में है, उस, उसके खिलाफ, उस या, वो जो हाई कोर्ट का डिसीजन है उसके अगेंस्ट जो भी निर्णय होगा उसके अकॉर्डिंग। अदरवाइज आपको ध्यान रखना चाहिए कि अगर ये जातिगत सर्वेक्षण के बाद जो रिजर्वेशन में वृद्धि की गई, अगर ये सुप्रीम कोर्ट द्वारा वैलिडेट कर दिया जाता है तो टोटल बिहार में नौकरियों में आरक्षण ऑलमोस्ट 75% का है। अगर ये 15% का आरक्षण को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी रद्द कर दिया जाता है तो बिहार में फिर बिहार में जो भी सरकारी वैकेंसी निकलता है नौकरियों के लिए, इवन प्रशासनिक सेवा के लिए, तो उसमें करीब 60% रिजर्वेशन है, 50% नॉर्मल और 10% ई डब्ल्यू एस का 60% रिजर्वेशन है। तो ये रिजर्वेशन की स्थिति है महिलाओं के लिए 35%, ये महिलाओं को तैयारी करने के लिए मोटिवेट करता है, ये एक है। उसके बाद जाते हैं तो फिर आता है कि भाई ये जो एग्जाम है, इस एग्जाम में कितने तरह के, इस एग्जाम के कितने पार्ट हैं। उसका जवाब ये है कि इसमें टोटल तीन एग्जाम होता है। जो पहला एग्जाम होता है वो वस्तुनिष्ठ है, प्रीलिम्स है, और प्रीलिम्स में डेढ़ सौ क्वेश्चन, एक पेपर होता है जनरल स्टडीज का, और उसमें टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं, 150 क्वेश्चन होते हैं, और वो आठ सेक्शन से आते हैं।
टोटल आठ सेक्शन से 150 क्वेश्चन पूछा जाता है। कौन कौन से आठ सेक्शन है? तो आप उसमें जाएँगे तो चार ह्यूमैनिटीज के हैं, हिस्ट्री, इकोनॉमी, पॉलिटी, ज्योग्राफी, एक साइंस का पांचवा हो गया, बिहार स्पेशल, करंट अफेयर्स और मैथ रीजनिंग। ये टोटल आठ सेक्शन से क्वेश्चन आते हैं। और निश्चित रूप से हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का, साइंस के प्रश्नों की संख्या थोड़ी अधिक होती है और अदरवाइज जाएँगे तो प्रश्नों की संख्या लगभग दस बारह पंद्रह, दस बारह पंद्रह के आसपास इसमें आते, सेक्शन से आता है पेपर। तो 150 जो कट ऑफ जाता है वो पिछली बार की अगर सिक्सटी नाइन्थ की बात करूँ तो इस 150 क्वेश्चन में जो कट ऑफ है वो 91 का कट ऑफ गया था। ठीक है, तो अगर आपका, आप जो अच्छे से तैयारी करें और जनरल कैटेगरी के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ कि अगर 91 का कट ऑफ गया था तो आप तैयारी करें जिससे कि आपका मिनिमम आपका जो एफर्ट होना चाहिए वो कम से कम 100 क्वेश्चन लाने का होना चाहिए। और बीपीएससी का जो एग्जाम होता है, PT का जो एग्जाम होता है, उसमें निगेटिव मार्किंग है 0.33 का, वन बाई थ्री का निगेटिव मार्किंग है। ठीक है, तो इस बात को ध्यान में रखते हुए ही आपको प्रश्न जो 150 प्रश्न, 150 क्वेश्चन का पेपर बीपीएससी में आता है तो उसको अटेम्प्ट करना चाहिए। गलत प्रश्नों को गेस नहीं करना चाहिए, गलत प्रश्नों को अटेम्प्ट नहीं करना चाहिए। जो आपको आता है या ऐसे प्रश्न को भी अटेम्प्ट आप कर सकते हैं जिसमें कि दो ऑप्शन पे डाउट हो तो वहां पे चल सकता है। अदरवाइज जो बिल्कुल कंफर्म है, अब प्लस अगर दो विकल्प पर डाउट है तो आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। ऐसे प्रश्न जिसका उत्तर आपको नहीं आता है गेस मत करिए, नहीं तो इससे आपका जो आपका सही वाला जो आपको सिलेक्शन दिला, आपको PT क्वालिफाई करा रहा था, ये गलत वाले प्रश्न के कारण आप असफल हो जाएंगे। ठीक है, तो इसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन PT का होता है। सेकंड जो एग्जाम होता है वो Mains का होता है। ऐसे सभी लोग जो PT का एग्जाम क्वालिफाई करते हैं, क्वालिफाई करते हैं वो Mains के लिए एलिजिबल हो जाते हैं और Mains के लिए फिर फॉर्म भरा जाता है और पटना में उसका एग्जाम होता है। और ये जो एग्जाम है इसमें टोटल, टोटल पांच पेपर हैं। ठीक है, टोटल पांच पेपर मैं बता रहा हूं Mains के एग्जाम में। इसमें से तीन पेपर ऐसे हैं जिसका मार्क्स Mains में जोड़ा जाता है और दो जो पेपर है वो ऑप्शनल है। कैसे? वैकल्पिक है वो। उसमें जो वैकल्पिक है उसमें एक कंपलसरी हिंदी है और ऑप्शनल है। अब ऑप्शनल के 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहले ऑप्शनल कंपलसरी हुआ करता था, उसका मार्क्स जुड़ता था, लेकिन सिक्सटी एट्थ बीपीएससी से ऑप्शनल जो होता था history, political science, LSW, math, ये सब जो होते थे, तो किसी सब्जेक्ट में क्या होता था कि लोगों को ज़्यादा मार्क्स आ जाते थे, किसी सब्जेक्ट में लोगों को कम मार्क्स आते थे। तो इससे बीपीएससी के Mains के एग्जाम में एक लेवल नहीं मिल पाता था। बीपीएससी ने क्या किया, ऑप्शनल को क्वालिफाइंग बना दिया। और अब क्या होता है कि ऑप्शनल से सौ प्रश्न पूछे जाते हैं ऑब्जेक्टिव के, और उसमें वन थर्ड क्वेश्चन आपको सही करना होता है। वन थर्ड क्वेश्चन सही करते हैं तो आप फिर आप क्वालिफाई करते हैं, Mains का कॉपी फिर आपका जांचा जाएगा। उसी तरह से कंपलसरी हिंदी भी क्वालिफाइंग नेचर का है। कंपलसरी हिंदी और ऑप्शनल के मार्क्स जो फाइनल रिजल्ट बन, जो Mains का रिजल्ट बनता है उसमें नहीं जोड़ा जाता है। तो फिर जोड़ा क्या जाता है, तो तीन पेपर के मार्क्स जोड़े जाते हैं और वो तीन पेपर है जनरल स्टडीज पेपर वन तीन सौ नंबर का, जनरल स्टडी पेपर टू तीन सौ नंबर का और एसए तीन सौ नंबर का। तो ये नौ सौ नंबर का जो Mains का, का जो मार्क्स होता है उसके आधार पे आपका वो रिजल्ट फाइनल रिजल्ट बनता है मेंस का। क्लियर है? हमने क्या कहा, पाँच टोटल मेंस के पाँच पेपर होते हैं बीपीएससी मेंस में, जिसमें से तीन के मार्क्स जोड़े जाते हैं। कौन कौन से तीन के? General studies one, general studies paper two और एसए का। जो ऑप्शनल हिस्ट्री है, ऑप्शनल कोई आप, आपने जो ले रखा है history, polity, political science, sociology या जो कुछ भी ले रखा है, उसका मार्क्स जोड़ा नहीं जाता है, वो क्वालिफाइंग नेचर का होता है। कंपलसरी हिंदी भी क्वालिफाइंग नेचर का होता है। ठीक है, ये नौ सौ नंबर में अब आपकी उत्सुकता ये होगी कि ये नौ सौ नंबर में, ठीक है, कितने मार्क्स आ जाएँ तो आप इंटरव्यू के लिए आपका कॉल हो जाएगा। इसका जवाब ये होता है कि पीछे का जो भी सिक्सटी एट्थ का जो रिजल्ट रहा है या उसकी इवन उसके पहले का भी, चूँकि उसके पहले भी जब ऑप्शनल होता था तो एसए नहीं होता था, तो ऑप्शनल और जीएस के दो पेपर होते थे, तो उस दौरान भी 450 के आसपास कट ऑफ जाता था। सिक्सटी एट्थ में भी इसी तरह से 471 का कट ऑफ गया था। तो 471 अर्थात नौ सौ नंबर में से अगर आपको 471 नंबर या 450 प्लस अगर मार्क्स आता है, टारगेट करना चाहिए कि मिनिमम 500 नंबर आए, तो 500 मार्क्स अगर जनरल कैटेगरी में आता है तो आप इंटरव्यू के लिए आपका कॉल हो जाता है और आप इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, फिर आप इंटरव्यू देंगे। तीसरा जो एग्जाम है वो तीसरा एग्जाम जो पर्सनालिटी टेस्ट जिसको बोलते हैं या इंटरव्यू बोलते हैं, बीपीएससी का जो इंटरव्यू है वो 120 नंबर का है। और मेरा अब तक का एक्सपीरियंस ये रहा है कि कोई कैंडिडेट को अगर 85 मार्क्स आ जाता है इंटरव्यू में, तो चाहे वो मेंस में कटअप पर भी क्वालिफाई किया हुआ है, ये 85 मार्क्स जुड़ जाने से उसका रिजल्ट हो जाता है और वो सिलेक्शन पा जाता है, भले ही नीचे का पद उसको मिलता है लेकिन उसका सिलेक्शन जरूर हो जाता है। अर्थात कोई मेंस में अगर कटअप पे क्वालिफाई करता है तो भी, या उसका मेंस का एग्जाम अच्छा नहीं गया है और फिर भी अगर वो मेंस क्वालिफाई कर रहा है तो इस बात की संभावना बनती है कि उसका मार्क्स कम आएगा मेंस में, तो उसको इंटरव्यू पर काफ़ी फोकस कर देना चाहिए। और इंटरव्यू पर फोकस कर देने से दो बातें होंगी, 85 आता है तो उसका सिलेक्शन हो जाएगा और 85 से जितना ऊपर आएगा उससे उसका रैंक सुधर जाएगा। ठीक है, तो मैंने क्या कहा कि इस बीपीएससी के एग्जाम, बीपीएससी द्वारा जो पीसीएस का एग्जाम लिया जाता है उस एग्जाम में टोटल तीन एग्जाम होते हैं। कौन-कौन से? PT का, मेंस का और इंटरव्यू का। और ये तीनों एग्जाम के बाद फिर सिलेक्शन होता है, सिलेक्शन लिस्ट आता है, रिजर्वेशन के अकॉर्डिंग सिलेक्शन लिस्ट आता है और फिर रिजल्ट आने के बाद आप देखते हैं कि बिहार के अखबारों में जो सिलेक्टेड लोग होते हैं उनका काफ़ी काफ़ी उनके बारे में छपता है या काफ़ी सेलिब्रेशन होता है। घर वाले तो एक और प्रश्न ये आता है कि मान लीजिए मैं एलिजिबल हूँ, मैं बीपीएससी का एग्जाम देना भी चाहता हूँ, ठीक है, एग्जाम पैटर्न की भी मुझे समझ है, तो उसके बाद आता है कि फिर ये एक यहाँ पे एक प्रश्न और आता है जो कि थोड़ा सा विवादास्पद प्रश्न है। मैं जनरली कई बार बच्चों को मोटिवेट करने के लिए बोलता हूँ, उसमें ये आता है कि क्या जैसे यूपीएससी का भी जो मैंने बताया इसी तरह का एग्जाम यूपीएससी का भी होता है और यूपीएससी के माध्यम से आप जानते हैं कि डीएम, एसपी इस तरह के पदों पे जो इनकम टैक्स कमिश्नर होते हैं या जीएसटी कमिश्नर होते हैं, ऐसे ऐसे बड़े-बड़े पदों पर उनकी नियुक्ति उस एग्जाम से नियुक्ति होती है। निश्चित रूप से एग्जाम बहुत ही अच्छा है, डीएम आई जो यूपीएससी के द्वारा जो आईएएस का एग्जाम लिया जाता है बहुत ही अच्छा एग्जाम है, उससे बड़ा एग्जाम तो देश में है ही नहीं। लेकिन उसके बावजूद दिक्कत उसके साथ ये है कि वो डिफिकल्ट है, उसमें टोटल सात पेपर हैं, 1750 नंबर का मेंस होता है, PT का एग्जाम में भी उसका जीएस और सीसेट दोनों होता है, डिफिकल्ट है। तो मुझे लगता है मैं कई बार बिहार के नए बच्चों को ये सजेशन देता हूँ कि, कि ऐसा आप ऐसा कर सकते हैं कि आप पीसीएस से स्टार्ट करिए। यानी दो अप्रोच यहाँ पे आता है, मैं यूपीएससी की तैयारी करूँ और ना हो तो पीसीएस की तैयारी करूँ, या या उससे ज़्यादा अच्छा तरीका ये है कि मैं एक बार 20 साल की एलिजिबिलिटी है तो मैं 3-4 साल पीसीएस पे दे लूँ या 2 साल 1 साल पीसीएस पे दे लूँ और यहाँ एक सिलेक्शन पा जाऊँ, यहाँ एसडीएम बन जाऊँ, बीडीओ बन जाऊँ, सीओ बन जाऊँ और उसके बाद फिर मैं यूपीएससी के लिए तैयारी करूँ। चूँकि यूपीएससी में जनरल कैटेगरी का कैंडिडेट बत्तीस साल तक एग्जाम दे सकता है, ठीक है, छः चांस होते हैं, तो क्यों नहीं मैं पीसीएस में एक बार एक जॉब ले लूँ और उसके बाद आइए। तो आज के ये जो अनसर्टेनिटी का ज़माना है, कॉम्पिटिटिव ज़माना है, और पीसीएस का जो मैंने बताया कि PT का, बीपीएससी का, PT का एग्जाम भी इजी होता है, बहुत डिफिकल्ट नहीं होता है यूपीएससी की तुलना में, और उसका Mains का एग्जाम भी बहुत ही छोटा होता है। मैं तो यहाँ तक बोलता हूँ कि यूपीएससी का जो सात पेपर में से जो जीएस पेपर वन का जितना बड़ा सिलेबस है उतना बड़ा सिलेबस बीपीएससी के जीएस के दोनों Mains के पेपर का है, ठीक है। तो इस तरह से मैं कहूँ तो ये आसान है और इंटरव्यू भी इसका कहा जाए कि काफ़ी जो जिस पद की के लिए इंटरव्यू होता है उसके अकॉर्डिंग इंटरव्यू इसका आसान होता है, बहुत डिफिकल्ट इंटरव्यू नहीं होता है, ठीक है। और एक और भी बात है कि ये बिहार के लेवल पर ये कंपटीशन है और यूपीएससी का एग्जाम पूरे देश के लेवल पर है, तो एक वीडियो बनकर के जब यूपीएससी का एग्जाम देंगे तो निश्चित रूप से दो फायदे होंगे, एक तो कॉन्फिडेंस रहेगा, अनिश्चितता कोई नहीं रहेंगे, और तीसरी बात है कि जब इंटरव्यू देने यूपीएससी के लिए जाएंगे तो उसमें वो पूछेंगे आपसे कि अभी आप क्या करते हैं, what are you doing right now. तो आप जब बताएंगे कि वहाँ से मैं बिहार प्रशासनिक सेवा में हूँ और वहाँ पे मैं बीडीओ हूँ या कुछ हूँ, तो वो यहाँ से आपके सिलेक्शन के चांसेज बढ़ जाते हैं। क्यों बढ़ जाते हैं? क्योंकि वो ये मान के चलेंगे कि आप सिस्टम के पार्ट हैं, आप प्रशासनिक सेवाओं की जो जटिलताएं हैं उसको सब समझते हैं, और फिर आपको एग्जाम के थ्रू प्रमोशन देने से आपका भी भला होगा और शासन को भी अच्छा, शासन के लिए भी अच्छा रहेगा, आपको बहुत कुछ सिखाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो इससे क्या हो जाता है कि पीसीएस, पहले पीसीएस, ये सारी बातों का निष्कर्ष क्या हुआ कि पहले क्यों नहीं एक बार, अदरवाइज आपको लगता है कि मैं बिल्कुल एक बार में, दो बार में, तीन बार में मैं यूपीएससी को ही क्रैक कर जाऊंगा, यूपीएससी में ही सिलेक्शन पा जाऊंगा, मुझे पीसीएस की जरूरत नहीं है। मैं ऐसे लोगों के लिए सुझाव नहीं दे रहा हूं, ऐसे लोग बिल्कुल अपने सपने के अकॉर्डिंग यूपीएससी का ही एग्जाम दें। लेकिन ऐसे कुछ लोगों को लगता है कि मेरा जल्दी सिलेक्शन जरूरी है, तो ऐसी स्थिति में तो आप एक बार पीसीएस जरूर भी ट्राई कर लीजिए। पीसीएस का एग्जाम इजी है और इसके सिलेक्शन के बाद यूपीएससी का एग्जाम देंगे तो उससे ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ एग्जाम देंगे और सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है, ये है। और कई बार तो ये भी कहा जाता है कि बिहार में मान लीजिए एसडीएम बन जाते हैं, डीएसपी बन जाते हैं, और किसी केरला में जाकर, तमिलनाडु में आप जाके डीएम या एसपी बनते हैं, तो उससे तो अच्छा है कि अपने राज्य में एसडीएम और डीएसपी बने, दस साल के अंदर में तो प्रमोशन हो ही जाता है। दस साल के अंदर में जो डीएसपी हैं वो एसपी बन जाते हैं और उसके थोड़े दिन के बाद ही एएसपी के बाद वो फिर एसपी बन जाते हैं। आप अभी की बात करूं तो बीपीएससी छियालीसवीं में के जो सिलेक्टेड हैं एक मेरे बड़े खास थे अमृतेंदु शेखर जी, तो वो छियालीसवीं बीपीएससी के थे या चौवालीसवीं बीपीएससी के थे, मैं कंफर्म नहीं, दिमाग में नहीं आ रहा अभी। तो वो अभी ऑलरेडी एसपी बन चुके हैं। उनके बैच के फर्स्ट रैंकर और सेकंड रैंकर दोनों लोग एसपी बन चुके हैं। एक जन कैमूर के एसपी हैं और एक जन रेलवे के, पटना रेल के एसपी हैं वो। तो पीसीएस से भी आप अपने सपने को साकार कर सकते हैं और इसके साथ अच्छी बात यह है कि तब आप अपने राज्य में रहेंगे, अदरवाइज दूसरे राज्यों में जाकर नौकरी करना पड़ेगा। अब केरला में जाकर के एसपी बन ही जाएंगे तो कहा जाता है कि एक बीपीएससी के फर्स्ट रैंकर थे, उनसे मैंने ऐसे ही बातचीत हो रही थी, हमने पूछा कि भाई आपको, आप तो ऑलरेडी सिलेक्टेड थे यूपीपीसीएस में, आप यूपीपीसीएस के थ्रू आप डीएसपी थे यूपी में, तो आपको बिहार में का एग्जाम देने की क्यों जरूरत पड़ी, मैंने पूछा। तो उनका कहना यह था कि सर हमारे पिताजी बोलते थे कि जंगल में मोर नाचा किसने देखा, यूपी में आप डीएसपी हो, आप कितना भी वहाँ पे कर रहे हो, तो भाई कौन जानता है इस चीज़ को। अपने राज्य में, अपने अपने जिले के आसपास के जिले में काम करोगे तो अपने गांव के लोग, अपने घर के लोग, नाते रिश्तेदार सब जानेंगे तो उनको ज़्यादा अच्छा लगेगा। और उस मोटिवेशन से उन्होंने बीपीएससी का एग्जाम दिया और एग्जाम दे करके उनको फर्स्ट रैंक आया। ठीक है, तो ये बात है। तो एक इसमें ये भी आता है कंपेरेटिव, अगर बीपीएससी और यूपीएससी की बात करूँ तो। उसके बाद आता है कि फिर तैयारी मैं डिसाइड कर लिया, सब जानता हूँ, तो लेकिन मैं तैयारी कैसे करूँ, एक अगला प्रश्न यहाँ पे ये है। तो उसमें आता है कि PT के लिए, Mains के लिए या इंटरव्यू के लिए। तो अगर PT की ही बात करूं तो तैयारी का दो तरीका होता है। एक तरीका होता है सेल्फ स्टडी और दूसरा तरीका होता है कोचिंग के सहयोग से। आप दोनों में से जो आपको उचित लगता है वो आप कर सकते हैं। सेल्फ स्टडी से निश्चित रूप से मैं सेल्फ स्टडी का बहुत समर्थक नहीं हूँ, इसलिए नहीं कि मैं कोचिंग का ये Aastha IAS का मैं प्रमुख हूँ और यहाँ पे इस आस्था व्यवसायिक दृष्टि से मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये मैं आपको अपना छोटा भाई छोटी बहन मान के या अपना बच्चा मान करके एक सुझाव दूं तो इस, इस लॉजिक को आप, आप इसको वेरीफाई करिए, उसके अकॉर्डिंग आपको जो उचित लगे। क्योंकि मैं ये नहीं मानता हूं कि जितने लोग, मैं कहूं कि कोचिंग करके तैयारी करनी चाहिए तो सारे लोग Aastha IAS में आ जाएंगे, ऐसा नहीं है। लॉजिक देखो इसके पीछे क्या है। एक बच्चा है जो बीपीएससी की तैयारी शुरू करता है, ठीक है, वो खूब मेहनत कर सकता है, वो इंटेलिजेंट हो सकता है, लेकिन जो गाइडेंस है, जो रणनीति है, स्ट्रेटजी है, क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, और जो पढ़ना है उसको कैसे पढ़ना है, उससे कैसे नोट्स बनाना है, उसको कैसे नॉलेज में कन्वर्ट करना है और कैसे एग्जाम में ले जाकर के उसको कन्वर्ट, एग्जाम में ले जाकर के उसको यूज करना है, ये वो बच्चा खुद से नहीं कर पाएगा। और यूट्यूब से तो यूट्यूब से बिल्कुल कहा जाए कि बिखरा हुआ, कभी कुछ देखेगा, कभी कुछ देखेगा, कभी सब कॉन्ट्राडिक्टरी बातों को देखेगा वो, और कॉन्ट्राडिक्टरी बातों को देखेगा तो पता चला कि उससे कंफ्यूजन अधिक होगा। मेहनत और मेहनत और इंटेलिजेंस होने के बावजूद कई बार हो सकता है कि सिलेक्शन पाने में देर हो जाए। सिलेक्शन तो जरूर हो जाएगा, इससे भी देर, लेकिन देर हो जाए। और कहा जाता है कि बीपीएससी में अगर मान लीजिए आपका सिक्सटी नाइन्थ में सिलेक्शन हो जाए और 70 हो सकता था और आपका एक चांस खराब हो गया, तो आप सोच के देखो उसका मॉनेटरी लॉस कितना हुआ, सीनियरिटी लॉस कितना हुआ और कॉन्फिडेंस को कितना झटका लगा। ठीक है, तो इस पृष्ठभूमि में तो एक बच्चा ये है जो खुद से प्रयास कर रहा है और एक बच्चा दूसरा है, ठीक है, हर काम में आज के डेट में एक इन्वेस्टमेंट लगता है, हर जगह लगता है। खेती करने जाते हैं उसमें भी लगता है, आप कहीं किसी स्कूल में पढ़ने जाते हैं वहाँ पर भी पैसे लगते हैं, आप खुद ही कहीं कोई काम करने जाते हैं तो पैसे लेते हैं आप, क्लियर है? तो कोई कोई भी काम करने जाते हैं, चाहे मान लो घर में कोई फंक्शन है, हर चीज वहां खरीदा हुआ होता है। आप भी अपनी सेवाएं कहीं किसी रूप में, कोई किसी विषय के एक्सपर्ट हैं और उस रूप में आप अपनी सेवाएं देने देने जाते हैं तो आप पैसे लेते हैं। तो एक कंपोनेंट ऑफ उसमें मनी इन्वॉल्व होता है। प्रिपरेशन में भी निश्चित रूप से कंपोनेंट ऑफ मनी इन्वॉल्व होगा। लेकिन ये जो मनी का इन्वॉल्वमेंट से क्या क्या फायदे होंगे, एक एग्जाम्पल Aastha IAS के ले लूँ। ये जो Aastha IAS में जो दो एग्जाम, हमने तीन एग्जाम बताया, PT का, Mains का और इंटरव्यू का, ये तीनों एग्जाम में एक बच्चे को PT में टोटल आठ सेक्शन है, आठ टीचर, हिस्ट्री के अलग टीचर हैं, economy, polity, geography, current affairs, Bihar special, ठीक है, मैथ, रीजनिंग और साइंस, ये सबके आठ टीचर आठों सेक्शन का कॉपी बनवाते हैं अपने नॉलेज और एक्सपीरियंस के बेस पर। आठ कॉपी तैयार कराते हैं जिसको कि दस बार पढ़ करके नॉलेज होगा, और नॉलेज होगा तो एग्जाम हॉल में आसानी से यूज हो जाएगा। Mains की बात करूं तो सात सेक्शन है जीएस के, GS paper one, GS paper two में सात सेक्शन है, सात टीचर पढ़ाते हैं, सात कॉपी बनवाते हैं। एसए में जाएंगे तो वहां भी चार पांच लोग पढ़ाते हैं। आप इंटरव्यू के लेवल पे जाएंगे तो कम से कम सात आठ लोग क्लास लेते हैं, चार लोग बैठ करके, तीन चार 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 लोग, तीन तीन लोग बैठ करके मॉक इंटरव्यू लेते हैं। तो सोचो एक बच्चे को इतना बड़ा ग्रुप गाइड कर रहा है अपने एक्सपर्टीज और एक्सपीरियंस के बेस पर, और एक बच्चा खुद से प्रयास कर रहा है। निश्चित रूप से मुझे लगता है कि जब इतने सारे लोग के गाइडेंस से जो बच्चा तैयारी करेगा और तब जाकर के वो अपने मेहनत और इंटेलिजेंस को अगर यूज करेगा तो उसके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो मेरा यहाँ पे सुझाव यही होगा कि सेल्फ स्टडी के बदले एक बार किसी के गाइडेंस में, चाहे जहाँ भी आप रहते हो, जिस जिले में रहते हो, पटना में रहते हो, दिल्ली में रहते हो, जहाँ भी रहते हो, वहाँ पर एक बार गाइडेंस लेना चाहिए, फॉर्मल गाइडेंस लेना चाहिए। एक कैजुअल गाइडेंस से काम नहीं चलता है। किसी के पास चले गए, उन्होंने दो घंटा आपको कुछ बता दिया, इससे नहीं होता है। एक, एक कहा जाए सिस्टमेटिक गाइडेंस जो होता है वो गाइडेंस आपको हेल्प करेगा और निश्चित रूप से जल्दी सिलेक्शन करा देगा, यदि आपके अंदर में मेहनत करने की क्षमता और इंटेलिजेंस और वो सिलेक्शन पाने की जो उत्सुकता है, तो इच्छा है, तो ये एक बात है। उसके बाद आता है इसमें कि भाई मान लो हम सिलेक्शन पा जाते हैं, तो सिलेक्शन पा जाते हैं तो उससे क्या-क्या लाभ है। एक होता है ना कि इस पीसीएस में आने के लिए हमारे पास क्या मोटिवेशन है, हम क्यों इस पीसीएस में आए, तो उसमें निश्चित रूप से आप जानते हैं कि जिस दिन सिलेक्शन पाते हैं तो मल्टीपल बेनिफिट्स है। ये जो प्रशासनिक अधिकारी का पद है ये केवल सैलरी का पद नहीं है कि आप किसी ऑफिस में क्लर्क बन गए और जाकर के कुर्सी टेबल ले लिया आपने और आपको सैलरी मिलता है और आपके आप और हस्बैंड वाइफ और बच्चे, वहीं तक आपका पैसा खत्म हो जाता है। ये जो सेवा है इसमें वो काम के अलावा काम का दायरा भी सोच के देखो, अगर आप एसडीएम बनते हैं तो आप एक सब डिवीजन में कम से कम बिहार, बिहार में एक एक सब डिवीजन में पाँच पाँच लाख लोग हैं। पाँच लाख लोगों से जुड़ी जितनी सरकारी योजनाएं हैं सब आपके कलम से, आपके उत्सुकता से, आपके उत्साह से, आपकी ईमानदारी से उनके जीवन को बदलेगा।
ठीक है, ये एक फ़ायदा होता है, आपको सेटिस्फेक्शन मिलेगा इतने बड़े लोगों के लिए काम करके, आपको सामाजिक प्रतिष्ठा मिलेगा। और आपके इस सिलेक्शन से, ठीक है, आपके पिताजी का, आपके मदर का उम्र बढ़ता है, बहन का, भाई का, छोटे भाई का, पूरे परिवार का, नाते रिश्तेदारी का, सबका सम्मान बढ़ता है। प्लस साथ में आपके लिए जो अपने बेनिफिट्स हैं वो तो हैं ही, भाई सैलरी आपको मिलेगा ही, साथ में आपको जो भी बिहार सरकार के द्वारा एक अच्छा सा ऑफिस मिलता है, एक आपको रेजिडेंशियल मिलता है, आपको गाड़ी मिलती है। बिहार सरकार में जैसा कि हम सुनते हैं कि जो स्कॉर्पियो, एक स्कॉर्पियो गाड़ी प्रदान की जाती है। तो इस तरीके से बड़े मल्टीपल ऑफ मोटिवेशन के फैक्टर्स कम नहीं हैं, काफ़ी सारे मोटिवेशनल फैक्टर्स हैं, तो उसके लिए आपको काम करना चाहिए। ठीक है, अब इसमें आता है कि जैसे एक और बात है कि क्या मैं एक ही बार में इसका सिलेक्शन पा सकता हूँ, क्या मैं ये तैयारी करूँ एक ही बार में हो जाएगा मेरा? तो मुझे लगता है कि ज़रूर हो जाएगा। एक बार भी अगर मैंने देखा है Aastha IAS में, एक बार में लाइन का लाइन, पूरे क्लास में कोई क्लास है उसमें दो दो तीन तीन लाइन है, साठ बासठ में जितनी एक मुझे ध्यान है कि पूरे लाइन दो तीन लाइन हुआ करता था लड़कियों का और सब सिलेक्शन पा गई थी। मेरी बात को इस वीडियो को कहीं अगर वो सुन रही होंगी तो सब समझ रही हैं कि पूरा लाइन का लाइन पास कर जाता था एक बार में। कैसे? इसका तरीका ये होता है कि दो यहाँ पे कंसेप्ट आता है कि पहले PT की तैयारी के पहले Mains की तैयारी। तो मेरा मानना यह है कि पहले Mains की तैयारी, Mains की तैयारी करेंगे तो उससे PT भी तैयार हो जाता है, हंड्रेड परसेंट Mains हो जाता है। जैसे एग्जाम्पल अभी बीपीएससी सत्तर का टाइम चल रहा है, जिसका Mains का तैयारी के बाद Mains की तैयारी हो है और उसके बाद वो बीपीएससी सत्तर का एग्जाम देगा। ठीक है, पहले Mains की तैयारी किया, फिर PT की तैयारी किया और उस PT की तैयारी करने के बाद बीपीएससी सत्तर का एग्जाम देगा। उसका PT अगर निकल रहा है तो उसके बाद PT का तीस सितंबर को डेट है बीपीएससी सत्तर का, तो उसके बाद जो डेट जो समय मिलेगा चार महीने का, पाँच सात दिन टाइम निकल जाएगा इधर उधर पटना आने जाने अन्य जिलों से जहाँ से भी आप हैं वहाँ तक दस दिन का, साढ़े तीन महीने का टाइम मिलेगा। उस साढ़े तीन महीने में Mains की तैयारी कर पाना कठिन होता है। उस टाइम पे Mains का प्रिपरेशन, रिवीजन और क्वेश्चन आंसर लिखने का प्रैक्टिस, ये तीनों काम कठिनाई से हो पाएगा। हो सकता है कि प्रिपरेशन और रिवीजन के लेवल पर नॉलेज है उस पर कमांड ना हो पाए, जिससे कि वो आसानी से उपयोग हो जाए। ठीक है, तो इसका इसमें क्या होता है, वो कम टाइम है साढ़े तीन महीने। अगर हम ये साढ़े तीन महीना केवल रिवीजन और क्वेश्चन आंसर लिखने के लिए रखें तो हमारे सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसके लिए सबसे अच्छा टाइम अभी क्या है, बीपीएससी इकहत्तर वाले लोग हैं, या उसके बाद जो कभी ग्रेजुएशन पा, पार्ट टू में है, पार्ट वन में है, ऐसे लोग अभी आकर के अभी से तैयारी अगर स्टार्ट करते हैं तो निश्चित रूप से अभी बीपीएससी Mains की तैयारी अच्छे से कर लें, और जैसे ही ग्रेजुएशन उनका होगा उस समय जो बीपीएससी का जो बीपीएससी की वैकेंसी होंगे उस टाइम पे क्या करेंगे, फिर PT की तैयारी शुरू करेंगे। Mains की तैयारी से कंसेप्ट और फैक्ट दोनों बनता है, PT से केवल फैक्ट बनता है। तो कंसेप्ट और फैक्ट के बाद फिर फैक्ट, तो Mains भी सौ परसेंट तैयार है, PT भी सौ परसेंट, ऑब्जेक्टिव भी सौ परसेंट तैयार है, और उसके बाद एग्जाम देंगे।
तो PT क्वालिफाई करने के चांसेस भी रहेंगे और साथ में उसके बाद का जो टाइम मिलेगा उसमें Mains के कॉपी का रिवीजन करके क्वेश्चन आंसर लिखना आसान रहेगा। क्लियर है? तो इसको, इस एग्जाम को एक बार में क्वालिफाई किया जा सकता है। नेक्स्ट आता है, कई बार लोग बोलते हैं एनसीईआरटी का इंपॉर्टेंस क्या है। तो एनसीईआरटी के बारे में कहा जाता है कि ये नॉलेज का एक बेस है। तो ये मान के चला जाए कि जो आदमी ग्रेजुएशन, ग्रेजुएट हो चुका है उसके पास ये नॉलेज बेस होगा। अगर by the way knowledge base आपके पास नहीं है या भूल गए हैं आप, तो बीपीएससी की तैयारी के पहले या तैयारी के दौरान आप इस एनसीईआरटी का बेस जरूर क्रिएट कर लीजिए। एक बार एनसीईआरटी के जो हिस्ट्री का है, साइंस का है, ज्योग्राफी का है, पॉलिटी सिविक्स जो है, ये सारे जो भी एनसीईआरटी है एक बार उसका रीडिंग डाल लीजिए। उसके आधार पे ना तो आप Mains पास करेंगे ना तो PT पास करेंगे। PT में भी 30-40 क्वेश्चन से ज़्यादा उसमें डेढ़ सौ में नहीं आएगा, लेकिन एक नॉलेज बेस क्रिएट कर देगा जिसके आधार पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करना आपके लिए, बीपीएससी के PT की तैयारी करना या Mains की तैयारी करना आपके लिए आसान होगा। और उसके बाद फिर आता है कि टॉपिक्स के अनुसार बुक्स या बुक्स के अनुसार टॉपिक्स। तो मेरा कहना यह है कि बुक्स से टॉपिक्स नहीं आता है, टॉपिक्स से बुक्स आता है। बीपीएससी का सिलेबस कहीं दिया हुआ है, लेकिन पिछले साल के एग्जाम के आधार पर बीपीएससी का सिलेबस बनता है। जैसे हिस्ट्री कल्चर की बात करूं Mains में, तो आप जानते हैं कि चार कला है, पटना कला, मौर्य आर्ट, पाल और मधुबनी। तो ये चार के अकॉर्डिंग हम बुक्स खोज लेंगे। बुक्स के में जो कोई कला की किताब खरीद के और उसमें से इस चार को नहीं खोजेंगे, हम पहले चार टॉपिक डिफाइन करेंगे और उसके अकॉर्डिंग हमें जरूरत पड़ेगा तो दो तीन बुक्स हम यूज कर लेंगे। जहां जहां से जो जो अच्छा मिलेगा उसका हम नोट्स बना देंगे। तो इसमें कहा जाता है कि पहले जैसे हमारा कई सारा वीडियो पड़ा हुआ है उसमें आप देखेंगे तो हमने सब सेक्शन का, हिस्ट्री का, इकोनॉमी का, पॉलिटी का, ज्योग्राफी का, साइंस, जो भी टीच, सब टीचर अलग अलग पढ़ाते हैं, लेकिन मैं अपने एक्सपीरियंस के बेस पे लिस्ट जरूर बनवाया हुआ है। और उस लिस्ट के अकॉर्डिंग अगर आपको नोट्स मिल जाए और फिर उस नोट्स को अपडेट करने के लिए जो मैगजीन्स हैं, बुक्स हैं, उसको यूज अगर आप करते हैं तो आपकी तैयारी ज़्यादा अच्छा हो जाए। लास्ट में एक Aastha IAS को लेकर के, कई बार Aastha IAS में का जो यूट्यूब वीडियो जाता है आपके बीच में, Aastha IAS BPSC की तैयारी करने वाली एक सिंसियर संस्था है और हम केवल बीपीएससी की तैयारी कराते हैं और किसी एग्जाम की तैयारी नहीं कराते। आप Aastha IAS के किसी भी नंबर पर कॉल करेंगे और पूछेंगे कि मुझे टीचर की तैयारी करना है, मुझे दरोगा की तैयारी करना है बिहार का, मुझे यूपीएससी की तैयारी करना है, मुझे यूपीपीसीएस की तैयारी करना है, मुझे एमपीपीसीएस की तैयारी करना है। हम लोग दिल्ली में हैं, लेकिन दिल्ली में रह करके हम किसी एग्जाम की तैयारी नहीं कराते, केवल और केवल बीपीएससी की तैयारी कराते हैं। तो एक बीपीएससी के लिए समर्पित संस्थान है। जो भी यहाँ के टीचर हैं सारे एक्सपीरियंस लोग हैं, दस-दस साल से पढ़ाने वाले टीचर। मैं खुद, मेरे साथ बाकी जो टीचर हैं सब दस साल से पढ़ा रहे हैं। यूट्यूब पे वीडियो जाता है, कई सारी बातें कि ऐसे लोग जो कि सेल्फ स्टडी, तो जो बातें जैसे मैं आज जो बात बता रहा हूँ, अगर आप मुझसे आकर के मुखर्जी नगर में आकर के ऑफिस में बैठ के अगर पूछेंगे तो मैं कितना देर बता पाऊंगा, दस पाँच मिनट बता पाऊंगा। लेकिन इस यूट्यूब पे मैंने देखिए आप पैंतालीस चालीस पैंतालीस मिनट से मैं आपके बीच में बात कर रहा हूँ।
तो इसका, इस तरह के यूट्यूब वीडियो का ये फ़ायदा होता है कि ऐसे बच्चे जो कि दूर दराज के एरियाज में हैं, जिनको बीपीएससी का की जानकारी, बीपीएससी को उन्होंने सुना है, बीपीएससी से जो पीसीएस का एग्जाम होता है उसके बारे में उन्होंने सुना है, लेकिन वो कैसे, क्या एलिजिबिलिटी है उसको वो नहीं जानते हैं, तो इस तरह का वीडियो उनको हेल्प करता है। कई जो हमारे जो विशेष शुभचिंतक हैं, वो विशेष शुभचिंतक आकर के कई नकारात्मक निगेटिव कमेंट करते हैं। एक बात ध्यान रखिए, Aastha IAS में जो पढ़ रहे हैं बच्चे ऑनलाइन ऑफलाइन, या जो पहले सेलेक्टेड ऑलरेडी सेलेक्टेड हैं, आप बिना उनसे पूछे हुए आप Aastha IAS के बारे में कोई अनुमान, कोई माइंड मेकअप मत करिए। ह्यूमन एरर हो सकता है हम लोगों के यहाँ, लेकिन एक चीज़, जिस बात के लिए Aastha IAS में लोग एडमिशन लेते हैं, PT के क्लास के लिए, Mains के क्लास के लिए, ठीक है, वो काम यहाँ पे बड़े अच्छे से पूरा कराया जाता है। और इसका प्रमाण है कि Aastha IAS के सारे क्लास नोट्स TELEGRAM पे, और वो जो क्लास नोट्स है वो कहीं बैठ के रूम में नहीं तैयार कराया गया है, क्लास में तैयार कराया गया है। तो वो जो जिस काम के लिए आप यहाँ पे आते हैं वो काम हम अपनी बेस्ट ऑफ क्षमता के अनुसार, हो सकता है कि वो क्षमता हमारी कम हो आपके एक्सपेक्टेशन से, ऐसा हो सकता है कई लोगों का एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा हो और उस एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग ना हो, ठीक है, लेकिन जो हमारी बेस्ट ऑफ क्षमता है उसके अनुसार, और हमारी बेस्ट ऑफ क्षमता क्या है इसको जांचने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप यूट्यूब पे बड़े सारे सारे टीचर का वीडियो पड़ा हुआ है। मैं इकोनॉमी और साइंस टेक्नोलॉजी पढ़ाता हूँ Mains में, PT में इकोनॉमी पढ़ाता हूँ, जनरल साइंस के टीचर का, ज्योग्राफी के टीचर का, सुबोध मिश्रा सर का, सबका वीडियो पड़ा हुआ है। आप वीडियो को पहले जाके देख लीजिए और आप पहले जज कर लीजिए कि आपके एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग है कि नहीं, आपकी आपकी जो सोच है उसके अकॉर्डिंग है कि नहीं। लेकिन मैं, मेरा सुझाव यही है कि जो Aastha IAS ने, जो Aastha IAS ने जो जो यहाँ पे जो नोट्स और जो स्टडी का जो एनवायरनमेंट क्रिएट कर रखा है वो closer to BPSC requirement of BPSC है। बीपीएससी की जो जरूरत है उसके काफ़ी नज़दीक है, हम बहुत दूर नहीं है। हम यूपीएससी की पढ़ाई पढ़ा के आपको बीपीएससी क्वालिफाई नहीं कराते, हम कांस्टेबल की पढ़ाई पढ़ा के आपको बीपीएससी क्वालिफाई कराने की कोशिश नहीं करते, हम बीपीएससी की ज़रूरत के अनुसार चीज़ों को पढ़ाते हैं। और आप बहुत स्मार्ट हैं तब भी अपने स्मार्टनेस को नीचे ले आइए, और अगर आप कम स्मार्ट हैं, आपको लगता है कि भाई आप इस लेवल, ये आपके लिए बड़ी चीज़ है, तो आप अपने लेवल को ऊपर उठाइए और इस लेवल पर, ये डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। तो Aastha IAS के प्रति कोई निगेटिव भाव रखना। और एक और बात है कि पिछले अड़तालीस बावन से, अड़तालीस बावन के फर्स्ट टॉपर अपने यहाँ से थे प्रशांत सिंह, तिरपन पचपन के सेकंड टॉपर रजनीश थे अपने यहाँ से। उसके बाद जाएँगे तो ठीक है छप्पन उनसठ, साठ बासठ, तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ, इतने लोग सेलेक्ट हो चुके हैं कि Aastha IAS के बारे में कोई अनुमान, कोई ओपिनियन बनाने के पहले आप जिस जिले के हैं, जिस ब्लॉक के हैं, उस ब्लॉक के बीडीओ, सीओ या जो भी वहां पे पीसीएस अधिकारी कोई मिले, क्योंकि वो सेलेक्टेड हैं, वो कभी आपको दिग्भ्रमित, कभी आपको डाइवर्ट नहीं करेंगे। उनसे जाकर के एक बार जरूर Aastha IAS के बारे में पूछ लीजिए, तो आपको सही गाइडेंस करेंगे। मेरा विश्वास है कि जो 95% केसेस में जो पीसीएस सेलेक्टेड हैं वो आपको Aastha IAS में के लिए रिकमेंड करेंगे, क्योंकि हम यहाँ बीपीएससी के लिए मेहनत करते हैं।
बाकी निगेटिव कमेंट करने वाले वो तो कमेंट करते रहेंगे, वो तो किसी के ऊपर कमेंट, चूँकि उनका अपना या तो वो निगेटिव सोच वाले लोग हैं या किसी स्ट्रेटजी के तहत Aastha IAS के यूट्यूब का, का जो वीडियो जाता है उसके ऊपर निगेटिव कमेंट करते हैं। हम लोग काम करने वाले लोग हैं, हम बीपीएससी की ज़रूरतों के लिए मेहनत करने वाले लोग हैं और वो काम हमारा चलते रहता है और जो लोग यहाँ पढ़ रहे हैं वो इसको अच्छे से जानते हैं। इस वीडियो में इतना ही। फिर कभी जो BPSC 70 का जो Mains है या उनहत्तर का इंटरव्यू आने वाला है और उसके बाद इकहत्तर बहत्तर इस तरह के जो परीक्षाएं जो आगे होने वाली हैं उनके लिए ये वीडियो मैंने बनाने की कोशिश किया है।